Hello friends, welcome to my youtube channel G S classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में TGT PGT sociology practice set number 97 को सॉल्व करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट बिल्कुल ही सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है, जिसमें हमने पिछले 15 से 20 सालों में पूछे गए एग्जाम, चाहे वह टीजीटी हो या पीजीटी, असिस्टेंट प्रोफेसर हो या यूजीसी नेट जेआरएफ आदि एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस को इस वीडियो में शामिल किया गया है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आज के प्रैक्टिस सेट में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज के हमारे प्रैक्टिस सेट नंबर 97 के क्वेश्चन नंबर 1 को। आज के हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, एम एन श्रीनिवास के अनुसार भारत में ग्रामीण समुदाय के सामाजिक संगठन में ऐच्छिक सदस्यता की इकाई क्या है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है जाति, ऑप्शन नंबर बी है वंश परंपरा, ऑप्शन नंबर सी है परिवार और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है दल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि दल। एम एन श्रीनिवास के अनुसार भारत में ग्रामीण समुदाय के सामाजिक संगठन में ऐच्छिक सदस्यता की इकाई दल है, जबकि भारत में ग्रामीण समुदाय के सामाजिक संगठन की अनिवार्य सदस्यता जाति, वंश, परंपरा तथा परिवार है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा सेकेंड क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। क्वेश्चन कह रहा है कि जाति विशेष की प्रधानता होती है जब वह जाति, पॉइंट नंबर 1 दिया गया है संख्या में प्रचुर हो, पॉइंट नंबर 2 है अनुष्ठानिक स्वच्छतापूर्ण हो, पॉइंट नंबर 3 दिया गया है राजनीतिक रूप से शक्तिशाली हो और पॉइंट नंबर 4 दिया गया है ग्राम की अधिकांश भूमिका, भूमिका स्वामी हो। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि इन कथनों में से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एम एन श्रीनिवास के मतानुसार प्रभु जात से तात्पर्य है वह जात जो उस गांव या समुदाय में संख्या की दृष्टि से अधिक हो, जिसका कृषि योग्य भूमि के बड़े भाग पर स्वामित्व हो, जिसके पास आर्थिक राजनीतिक शक्ति हो और जिसे जातीय संस्तरण में उच्च स्थान प्राप्त हो। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा थर्ड क्वेश्चन है, यह किसने बताया है कि प्रभावशाली भूमिका निर्वाह और भूमिका आवंटन को सुनिश्चित करने के लिए सामाजिक संसरण की आवश्यकता होती है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है मूर और पार्सन्स, ऑप्शन नंबर बी है डेविस और पार्सन्स, ऑप्शन नंबर सी है पार्सन्स और वेबर और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है हमारा डेविस और मूर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि डेविस और मूर ने। डेविस और मूर ने बताया कि प्रभावशाली भूमिका निर्वाह, भूमिका आवंटन को सुनिश्चित करने के लिए सामाजिक संसरण की आवश्यकता होती है। सामाजिक संसरण की प्रकारवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किंग्सले डेविस तथा विल्बर्ट मूर ने अपने लेख सम प्रिंसिपल ऑफ सेटिस्फैक्शन में जो है किया हुआ है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विभेदीकरण का बोध कराता है, ना कि संस्तरी-, संस्तरीकरण का? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है वर्ग, ऑप्शन नंबर बी है महिला पुरुष समा-, सामाजिक भेदभाव, ऑप्शन नंबर सी है जाति और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है लिंग। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि लिंग। लिंग विभेदीकरण का बोध कराता है, ना कि संस्तरीकरण का। सामाजिक विभेदीकरण का प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्तियों और समूहों को कुछ मूर्त आधारों पर जो है विभाजित किया जाता है, जैसे आयु, लिंग, बुद्धि, व्यक्तित्व, धर्म, प्रजाति, शिक्षा, भाषा एवं संपत्ति आदि। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। संस्तरण की प्रकार्यात्मक सिद्धांत के अनुसार पॉइंट नंबर वन दिया गया है सामाजिक संस्तरण का, अ, सामाजिक संस्तरण एक आवश्यकता है। पॉइंट नंबर टू दिया गया है सामाजिक पदों की लंबी चौड़ी विभिन्नताओं को भरने हेतु हर समाज को व्यक्तिगत सदस्यों में चुनाव कराना, अ, करना पड़ता है। और पॉइंट नंबर थ्री दिया गया है हर पद के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रति-, प्रतिभाशाली व्यक्तियों को आकर्षित करते, करने हेतु समाज अलग-अलग प्रतिफल की प्रणाली स्थापित करता है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि इन कथनों में से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आप ऐसा कह सकते हैं कि संस्तरण के प्रकार्यात्मक सिद्धांत के अनुसार प्रश्नगत में ये जो तीनों, अ, कथन दिए गए हैं ये तीनों ही कथन जो है सही है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, अध्यापन और प्रवचन, प्रशासन और सुरक्षा, कृषि और वाणिज्य तथा सेवाएं और शारीरिक श्रम जैसे वर्ण व्यवस्था के चार प्र-, प्रकार्यात्मक समूह किस आवश्यकता के परिणाम हैं? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है सामाजिक जीवन शैली के आधार पर विभाजन के। ऑप्शन नंबर बी दिया गया है महिला पुरुष में सामाजिक भेदभाव के आधार पर विभाजन के। ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक श्रेणियों के आधार पर विभाजन के। और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है श्रम के आधार पर विभाजन के। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि श्रम के आधार पर विभाजन के। अध्यापन और प्रवचन, प्रशासन और सुरक्षा, कृषि और वाणिज्य तथा सेवाएं और शारीरिक श्रम जैसे वर्ण व्यवस्था के चार प्रकार्यात्मक श्रम समूह, समूह श्रम के आधार पर विभाजन के आवश्यकता के परिणाम हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। जजमानी व्यवस्था की संस्था में निहित है। यहाँ पे पॉइंट नंबर एक दिया गया है जातियों की प्रकार्यात्मक अंतर्निर्भरता। पॉइंट नंबर टू दिया गया है अनुपस्थित भूस्वामीवाद। और पॉइंट नंबर थ्री दिया गया है गांव में विभिन्न समूहों की परिस्थिति में असमानता। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि इन कथनों में से सही, इन कथनों में से कौन से सही हैं? तीन कथनों में से कौन सा सही है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जातियों की प्रकार्यात्मक अंतःनिर्भरता और गांव में विभिन्न समूहों की प्रस्थिति में असमानता। जजमानी व्यवस्था जातियों की प्रकार्यात्मक अंतःनिर्भरता है, जिसके कारण गांव में विभिन्न समूह की प्रस्थिति में असमानता पाई जाती है। जजमानी व्यवस्था की अवधारणा का उल्लेख जो है यह विलियम वाइजर ने द हिंदू जजमानी सिस्टम में किया है। इस प्रथा के अंतर्गत एक ग्राम में बसे हुए प्रत्येक जाति समूह से यह आशा की जाती है कि वह दूसरी जात के परिवारों को कुछ प्रमाणिक सेवाएं प्रदान करे। जिन लोगों के लिए कार्य किया जाता है वे जजमान कहलाते हैं और जो लोग सेवा करते हैं वे कमीन कहलाते हैं। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, पारंपरिक भारतीय समाज में उस व्यवस्था को जिसके आधार पर यह अपेक्षा होती है कि प्रत्येक जाति समूह अन्य जाति समूहों को कुछ मानवीकृत सेवाएं प्रदान करेगा, उसे कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है जमींदारी व्यवस्था, ऑप्शन नंबर बी है तिनकठिया व्यवस्था, ऑप्शन नंबर सी है वर्ण व्यवस्था और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है जजमानी व्यवस्था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जजमानी व्यवस्था। पारंपरिक भारतीय समाज में उस व्यवस्था को जिसके आधार पर यह अपेक्षा होती है कि प्रत्येक जाति समूह अन्य जाति समूहों को कुछ मानवीकृत सेवाएं प्रदान करेगा, उसे जजमानी व्यवस्था कहते हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सबसे पहले प्रभावी जात की अवधारणा विकसित की गई। ऑप्शन नंबर ए दिया गया एन के बोस द्वारा, ऑप्शन नंबर बी है ए वेते द्वारा, ऑप्शन नंबर सी है एम एन श्रीनिवास द्वारा और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है एस सी दुबे द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एम एन श्रीनिवास के द्वारा। एम एन श्रीनिवास ने सर्वप्रथम प्रभावी जाति की जो है अवधारणा विकसित की थी। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, उत्तर औद्योगिक समाज में निम्नलिखित में से आर्थिक कार्यकलापों के कौन से क्षेत्र का अधिक प्राधान्य होगा? ऑप्शन नंबर ए है प्राथमिक क्षेत्र, ऑप्शन नंबर बी है प्राथमिक एवं द्वितीयक क्षेत्र, ऑप्शन नंबर सी है तृतीयक क्षेत्र और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है द्वितीयक एवं तृतीयक क्षेत्र। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि तृतीयक क्षेत्र। उत्तर औद्योगिक समाजों में आर्थिक कार्यकलापों के तृतीय क्षेत्र का अधिक प्राधान्य होगा। उत्तर औद्योगिक समाज का उल्लेख किसने किया था? तो उत्तर औद्योगिक समाज का उल्लेख जो है डेनियल बेल ने किया था। किसने किया था? डेनियल बेल ने किया था। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल पर अब तक प्रोवाइड किए गए जितने भी प्रैक्टिस सेट हैं उन सभी के पीडीएफ जो है अवेलेबल है, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आपसे एक इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी कि यदि आप सोशियोलॉजी से रिलेटेड किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए रेगुलर शाम को जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर एक मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाया जाता है। यदि आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करते हैं तो आप लोग फ्री में एक मॉक टेस्ट रेगुलर जो है दे पाएंगे, जिससे आपका एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया गया है, जहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए सॉल्व करते हैं आज हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। आज हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट की प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो यहाँ पे सूची नंबर वन दिया गया है और ये हमारा सूची नंबर दो है, हमें इनका आपस में मिलान करता करना है। सूची नंबर वन में जो है आ, सूची नंबर वन में श्रमिक संघवाद का सिद्धांत का नाम दिया गया है और सूची नंबर दो में विद्वान का नाम दिया गया है। यानी कि कौन से विद्वान ने कौन सी श्रमिक संघवाद का सिद्धांत दिया है, उन्हीं का हमें आपस में मिलान करना है। तो आइए मिलान करते हैं। पहला हमारा जो श्रमिक संघवाद का सिद्धांत है वह है आर्थिकी की आर्थिकीवाद। आर्थिकीवाद का सिद्धांत किसने दिया था? तो आर्थिकीवाद का जो सिद्धांत था वह लेनिन ने दिया था। किसने दिया था? तो वह लेनिन ने दिया था। दूसरा है समावेशन। समावेशन का सिद्धांत किसने दिया था? तो समावेशन का सिद्धांत ट्रॉट्स्की ने दिया था। किसने दिया था? ट्रॉट्स्की ने दिया था। और तीसरा है हमारा कुलीन तंत्र। कुलीन तंत्र सिद्धांत किसने दिया था? दिया दिया था मिशेल ने। किसने दिया था? दिया मिशेल ने दिया था। और चौथा है न्यासिता। न्यासिता किसने दिया था? तो न्यासिता दिया था गांधी ने। किसने दिया था? गांधी ने। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। एक बार फिर से देख लेते हैं। आर्थिकीवाद का लेनिन ने, समावेशन का ट्रॉट्स्की ने, कुलीन तंत्र का मिशेल ने और न्यासिता सिद्धांत जो है गांधी ने दिया था। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं, पहले को कथन ए से और दूसरे को उसके कारण आर से दर्शाया गया है। कथन ए कह रहा है कि आदिवासी एक कृषक समाजों की तुलना में औद्योगिक समाज में गौण समूह अधिक प्रभावशाली है और इसका कारण दिया गया है कि औद्योगिक समाज में अधिक जटिल एवं तक, तकनीकी युक्त प्रणाली होती है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कथन ए और कारण आर दोनों सही है, परंतु कारण आर कथन ए की जो है सही स्पष्टीकरण नहीं कर रहा है। यानी कि आप ऐसा कह सकते हैं कि आदिवासी एवं कृषक समाजों की तुलना में औद्योगिक समाज में गौड़ समूह अधिक प्रभावशाली है, क्योंकि औद्योगिक समाज में अधिक जटिल एवं तकनीकी युक्त प्रणाली होती है। अतः कथन ए और कारण आर दोनों सही हैं और साथ ही साथ कारण आर जो है यह कथन ए की सही स्पष्टीकरण नहीं कर रहा है। आज हमारा अगला प्रश्न है, उत्तर औद्योगिक समाजों में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता पाई जाती है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है अत्यधिक उत्पादन हेतु कठोर उद्यम। ऑप्शन नंबर बी दिया गया है अत्यधिक प्रतिस्पर्धा। ऑप्शन नंबर सी है विशाल औद्योगिक अशांति और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है सावकाश का बाहुल्य। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सावकाश का बाहुल्य।
डेनियल बेल के अनुसार उत्तर औद्योगिक समाज के पांच आयाम हैं। पहला है सर्विस इकोनॉमी, दूसरा है ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर, तीसरा है धुरी का सिद्धांत, चौथा है भविष्य का अभिमुखन और पांचवा है निर्णय निर्धारण। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता पूर्व काल के दौरान ग्रामीण भारत के अंतरजातीय संबंध अधिकांशतः निम्नलिखित में से किसके द्वारा परिचालित होते थे? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है पारस्परता और प्रभुता के संबंध में, ऑप्शन नंबर बी है सेवाओं का आदान प्रदान, ऑप्शन नंबर सी है शासकीय अभिजात वर्ग से गठबंधन और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है अपनेपन की भावना पर आधारित संबंध। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि परस्परता और प्रभुता के संबंध में। एम एन श्रीनिवास के अनुसार जजमानी प्रथा के माध्यम से परस्परता और प्रभुता से संबंध था। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, भारत में मुद्रा संबंधी प्रभुता निम्नलिखित में से किसके हाथ में है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है State Bank of India, option number B है Reserve Bank of India, option number C है योजना आयोग और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है हमारा वित्त मंत्रालय। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि Reserve Bank of India. Reserve Bank of India की स्थापना कब हुई थी? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना जो है हुई थी वर्ष 1934, वर्ष 1934 के भारत शासन अधिनियम के तहत जो है की गई थी। यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना वर्ष 1934 के भारत शासन अधिनियम के तहत की गई थी। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में, कब? वर्ष उन्नीस सौ उनचास में, वर्ष उन्नीस सौ उनचास में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण किया गया। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्य कार्य जो है नोटों के, नोटों को जारी करना, सरकार के बैंकर, एजेंट जो है सलाहकर्ता और बैंकों का, का जो है बैंकर आदि है। इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक मानवीय पूंजी है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है उद्योग से प्रतिफल, ऑप्शन नंबर बी है बचत से प्रतिफल, ऑप्शन नंबर सी है शिक्षा से प्रतिफल और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है व्यापार से प्रतिफल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि शिक्षा से प्रतिफल। शिक्षा से प्रतिफल को मानवीय पूंजी माना जाता है। आज हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने कहा उद्योग आधुनिक भारत के मंदिर हैं? ऑप्शन नंबर ए है अंबेडकर, ऑप्शन नंबर बी है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन नंबर सी है महात्मा गांधी और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है हमारा एस राधाकृष्णन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जवाहरलाल नेहरू ने। जवाहरलाल नेहरू ने कहा है कि उद्योग आधुनिक भारत का मंदिर है। जवाहरलाल नेहरू को भारत के औद्योगिकीकरण का जनक भी माना जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, मूल्य तंत्र का अर्थ है, ऑप्शन नंबर ए है उत्पादनों को उत्पादकों द्वारा मूल्य परिचालन, ऑप्शन नंबर बी है उपभोक्ता उपभोक्ताओं द्वारा मूल्य परिचालन, ऑप्शन नंबर सी है मूल्य निर्धारण करने वाली बा, बाजार शक्तियों की स्वतः प्रवर्तित गतिविधि और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है विनियमित बाजार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मूल्य निर्धारण करने वाली बाजार शक्तियों की स्वतः प्रवर्तित गतिविधि। मूल्य तंत्र मूल्य निर्धारण करने वाली बाजार शक्तियों की स्वतः प्रवर्तित गतिविधि है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, क्रोनी पूंजीवाद में प्राधान्य होता है। ऑप्शन नंबर ए है मध्य स्तरीय उद्योगों का, ऑप्शन नंबर बी है शक्तिशाली व्यापारी परिवारों का, ऑप्शन नंबर सी है साझेदारी वाली साझेदारी वाली कंपनियों का और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है यंत्र चालित खेती करने वाले भूस्वामियों के शक्तिशाली समूह का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि साझेदारी वाली कंपनियों का। क्रोनी पूंजीवाद में साझेदारी वाली कंपनियों का प्राधान्य होता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने लोक नगरीय निरंतरता शब्दावली को जन्म दिया? ऑप्शन नंबर ए है आर ई पार्क ने, ऑप्शन नंबर बी है आर रेडफील्ड ने, ऑप्शन नंबर सी है आर डेरेनडार्फ ने और ऑप्शन नंबर डी दिया गया वी के मैलिनोवस्की ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रॉबर्ट रेडफील्ड ने। रॉबर्ट रेडफील्ड ने मैक्सिको के युकटान ग्राम के अध्ययन के पश्चात वर्ष 1941 में वर्ष 1941 में फॉल्क कल्चर ऑफ यक्टन में जो है लोक नगरी निरंतरता की अवधारणा को जो है जन्म दिया था। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, social change in modern India पुस्तक के लेखक कौन थे? ऑप्शन नंबर ए है S C Dubey, option number B है बृजराज चौहान, ऑप्शन नंबर सी है एम एन श्रीनिवास और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है योगेंद्र सिंह। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन आप लोगों से पिछले प्रैक्टिस में पूछा गया था, जिसका कई लोगों ने सही जवाब दिया था। इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया था शिवा गुप्ता ने, अंकुश पांडे, अदिति सिंह, वंदना मिश्रा, कल्पना सिंह, संजू सरोज, कोमल यादव, निक चौधरी, नीतू कुमारी, पूनम त्रिपाठी, आकांक्षी सिंह, कार्तिकेया, वैशाली गुप्ता, अशोक कुमार, आन्या आन्या मौर्य, सुधा यादव, रियाना बानो, सुमन सहगल, पूजा जायसवाल, रत्नेश कुमार, कविता दुबे, संध्या मिश्रा, वैभव शर्मा, डॉली कुशवाहा, रुपेश द्विवेदी, इंदु यादव, सीपी चौहान, विवेक तिवारी, रंजना यादव, गौरव सिंह, अनुभा पांडे, राकेश बाबू, शौर्य शुक्ला, फरिया खान, अर्चना श्रीवास्तव, सुशील कुमार, अनामिका गुप्ता, अमिता तिवारी, अंकिता वर्मा, शिखा सुरी, वीरेंद्र शर्मा, मनोज कुमार, परमेंद्रा राय, लिजजारा प्रियजारा, अनु शर्मा, पुष्पा कुमारी, विनोदसा, माही शर्मा, डब्लू कुमार, स्वप्निल वर्मा और पूनम शर्मा ने, यानी कि इस क्वेश्चन का इतने लोगों ने सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन है हमारा social change in modern India नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि M N Srinivas. Social change in modern India उन्नीस पुस्तक के लेखक एम एन श्रीनिवास हैं। इनकी प्रमुख पुस्तकें निम्नलिखित हैं, जैसे Marriage and Family in Mysore, Religion and Society Among the Coorgs of South India, India's Village, Caste in Modern India and Other Essays, Dimension of Social Change in India, The Dynamic Caste and Other Essays, The Remembered Village. यानी कि ये सभी जो है, ये जितनी भी बुक है, ये सब जो है एम एन श्रीनिवास की प्रमुख पुस्तकें हैं। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, हरिजन इलाइट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन नंबर ए है Kingsley Davis, option number B है K M Kapadia, option number C है एम एन ए एम शाह और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है सच्चिदानंद। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हमारे प्रैक्टिस सेट के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया है तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दें और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे क्या होगा कि हम अपने नेक्स्ट वीडियो में आपके कमेंट को जरूर कंसीडर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।